मैं आपके साथ डॉक्टर वाई राखी शेयर कर रही हूँ माँ के नौ दिन आपको क्या-क्या भोग लगाना है। पहले दिन माँ को जो है नारियल और मिश्री का भोग लगाइए। दूसरे दिन माँ को मालपुए का भोग लगाइए। तीसरे दिन माँ को पंचमेवे का भोग लगाइए और चौथे दिन माँ को हलवे या खीर का भोग लगाइए और पांचवें दिन माँ को पांच प्रकार के फलों का भोग लगाइए। छठे दिन माँ को लड्डुओं का भोग लगाइए। सातवें दिन माँ को काले चने का भोग लगाना बेहद ही ज़्यादा उत्तम होता है। आप नमकीन जीरे के काले चने भोग लगाकर माँ को लगाइए, भोग लगाइए। आठवें दिन जो आपको माँ को भोग लगाना है और वो भोग खास है, और वो भोग क्या है कि आप, मैं आपको बताऊंगी कि भोग कैसे भी लगाना है। आपको माँ के सामने मीठी रोटी का या मीठी पूरी का भोग लगाना है। नौवें दिन सिद्धिदात्री का दिन है, सभी सिद्धियों को देने वाली है। तो आपके घर में नौमी पूछते हैं तो हलवा पूरी छोले सब बनेंगे, उसका तो आप भोग लगाएंगे ही लगाएंगे, लेकिन उसके सिवा भी नौवें दिन माँ को स्पेशली खाने के समय पर सुबह जब आप भोग लगाएं तो वहाँ पर आप एक पान का पत्ता ले लें और उस पान के पत्ते पर गुड़ रखकर माँ को भोग लगाएं। आपकी जो भी इच्छा होगी वो पूर्ण होगी। अब आपके दिल में होकर राखी जी भोग लगाते कैसे हैं? देखिए आपको क्या करना है, जो भी चीज़ें मैंने बोली दिन के हिसाब से वो थोड़ा-थोड़ा उठाकर माँ की जो जोत जल रही है ना, कहते हैं माँ का जो आगमन होता है आपके घर में उनकी जोत में ही होता है, तो वो जोत में थोड़ा सा ज़रूर मिला दें। आप हर रोज़ माँ के सामने गाय के गोबर का उपला लेकर उसे गैस पर दोनों तरफ गर्म करके उसमें थोड़ा सा कपूर रखकर दो लौंग की माँ को आहुति ज़रूर दें। और घर में जितने भी मेंबर हैं उतने सारे मेंबर दो दो लौंग की आहुति देते चले जाएं। ये बेहद उत्तम और बढ़िया रहेगा। इससे माँ बेहद ज़्यादा प्रसन्न होती हैं। अगर आप हर रोज़ ना कर सके तो कम से कम पहले और आखिरी नवरात्रि में ये काम आप अवश्य कर लें। इसके साथ एक बात समझ लीजिए कि नवरात्रों में सात्विक रहना है, भले ही आप व्रत रखें ना रखें, लहसुन प्याज मदिरा और तंबाकू सिगरेट शराब इन्हें जो छोड़ सकें त्याग कर सकें वो ज़रूर करें। पुरुषों से कहूँगी अगर इन नौ दिन में आप शेव ना करें तो बहुत अच्छा। दुर्गा के जो नवरात्रे होते हैं ना, सिर्फ माँ को मनाने के नहीं होते, या हम सोचें कि छोटी-छोटी बच्चियाँ इसी दिन नौ दिन में ही देवी का रूप होती हैं। याद रखिए ये नौ दिन ऊर्जा के होते हैं, संचार ऊर्जा। माँ आपको शक्ति देकर जाती है। शक्ति क्या आपके शरीर की शक्ति नहीं देकर जाती है, आपको ताकत देती है, हिम्मत देती है, हौसला देती है, व्यापार देती है, काम देती है, नौकरी में तरक्की देती है, इंक्रीमेंट देती है, प्रमोशन देती है, औलाद देती है, धन देती है, मान देती है, सम्मान देती है, यश देती है और निरोगी काया देती है। जो जिसकी जैसी इच्छा हो उसको वैसा मिलता है। लेकिन हमारे धर्म में त्याग को बहुत बड़ा बताया गया है और हिंदू धर्म से भी ऊपर जैनियों के अंदर जैन धर्म में त्याग को बहुत बड़ा बताया गया है। भले ही आप 9 दिन के नवरात्रे ना रखें, मैं आपसे प्रैक्टिकल ज्योतिष की बातें कर रही हूँ, आप कम से कम त्याग की भावना ज़रूर रखें कि भाई मैं 9 दिन ये काम नहीं करूँगा, मैं सात्विकता का पालन करूँगा, मैं ब्रह्मचर्य का पालन करूँगा, मैं अपने बच्चों के साथ बैठकर भजन कीर्तन ज़रूर करूँगा। क्या हर काम दिखावे के लिए या मंदिर में ही होता है? क्या हम अपने घर में बैठकर भक्ति नहीं कर सकते? क्या हम अपने घर में बैठकर कोई अच्छा कार्य नहीं कर सकते? तो आपका जवाब होगा क्यों नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं। अच्छे अच्छे काम कीजिए, अच्छी अच्छी बातें कीजिए, दुर्गा सप्तशती ज़रूर पढ़िए, दुर्गा चालीसा ज़रूर पढ़िए, दुर्गा के मंत्र ज़रूर पढ़िए और कोशिश कीजिए कि आप इस समय पर, माँ दुर्गा के समय पर आप कुछ नहीं कर पा रहे, आप भंडारे करते थे, गवर्नमेंट ने भंडारा मना कर दिया, भंडारा नहीं करना, आप गली के कुत्तों को दूध पिला दीजिए, गाय के चारे का इंतज़ाम कर दीजिए, आप कटु गिलहरी के लिए एक रोटी बनाकर तोड़कर पेड़ के नीचे डाल दीजिए, छोटी छोटी चींटियाँ जो आपसे बोल नहीं सकती उन्हें खाना चाहिए, उनके लिए खाने का इंतज़ाम कर दीजिए। माँ दुर्गा की पूजा करने के साथ साथ कितना भी बड़ा भंडारा कर लो, कितने भी दान पुण्य कर लो, लेकिन घर बैठी हुई माँ का अगर चश्मा टूटा हुआ है और ये चश्मा बनवाने का टाइम आपके पास नहीं है, तो यकीनन एक बात मान लीजिएगा कि फिर माँ दुर्गा की पूजा, मंत्र, घी की जोत या दुर्गा सप्तशती या दुर्गा चालीसा सब बेकार है। जीवन में है समस्या, नहीं मिल रहा तकलीफों से छुटकारा, नहीं मिल रही मनचाही नौकरी, टूट गया है विश्वास, सास से आपकी बिल्कुल नहीं बनती और खत्म हो गई है आस, भगवान से आपका विश्वास उठ चुका है। टैरो के 78 कार्ड खोलेंगे भविष्य का राज। सरकारी नौकरी से हैं आप कोसों दूर, कुंडली जगाएगी कुंडली जागरण, कुंडली बताएगी आपका भविष्य। ऊपर से ये जादुई हवाएं, ऊपरी हवाएं, जादू टोना तंत्र विद्याएं, पति पत्नी और वो करना होगा खुद पर विश्वास। दीजिए मुझे भी एक मौका, अपनी कुंडली दिखाइए, टैरो कराइए, लेकिन अपनी जिंदगी को जल्द बदलवाइए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप मुझसे बात कीजिए, फ़ोन कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, आपकी ज़िंदगी के अंदर आएगा ज़बरदस्त बदलाव।